प्रिक्ट शूपर फैन से दोस्तो आए से टीवन टी वर्ल्ड कप 2020 होने वाला काफी ज़्यादा खास और काफी इंटरस्टिंग जहां पर काफी बड़े-बड़े मुकाबल हैं में देखने के मिलने वाले हैं तो आज में इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं टीम टीम इंडर के स्ट्री के स्कॉइट के बारे में टीम वर्ल्ड कप 2020 में टोडल कितने मैचेस खेलेगी, किस किस टीम भी खिलाब भार किती मैचेस खेलेगी T20 विशो कब 2020 में और सारे मैचेस कब और कहां और कौन से स्टेडियम में खेले जाएंगे और कितने बज़े से स्टाट होंगे पूरी विश्तार से बात करेंगे सुनूत लेकर लास तक पूरी वीडियो देखते रहें वीडियो मागे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइकों सेर कर दीजी अगर आप भी हैं किरिकेट के फैंस किरिकेट से जोड़ी हरे एक नियुदन अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्क्राइब कर लें साथी बेल आइकों को प्रेस कर लें अब दुस्तों गर हम बात के तो T20 World Cup 2020 है जो कि 18 अक्तूबर 2020 को स्टाट हो जाएगा और 15 नॉमबर 2020 को खतम होगा यानि कि 15 नॉमबर को फानल मैस खिला जागा T20 विसो कब 2020 का अब अगर हम बात के रहें यहाँ पर तो गाइस T20 विसो कब दू आजर बिस के लिए भारत की टीम सबसे बड़ी परवल दावेदार टीम माने जा रही है जो कि टीम इंडिया के परफार्मेंसिस टाइम पर भी काफी सांधार है खास तरुपर T20 फॉर्मिंड में अगर हम बात के तो इसके लावा अस्ट्राइलिया, साउथ अफरीका, न्यूजिलेंड जबकि पागिस्तान की टीम भी परवल दावेदार टीम माने जा रही है क्योंकि पागिस्तान की टीम भी पिछले एक साल से और लगबग देल साल हो गए है T20 की रैंकिंग में नमबर वन पर मौझूद है और ये टूनामेंड भी T20 फॉर्मिंड में खेला जागा जो कि T20 वर्ल्ड कप दो आजर बिस्त होस्ट कर रही है अस्ट्राइलिया यानि कि अस्ट्राइलिया में खेला जागा अगर हम बात करें यहां पर टीम इंडिया के पूरे कंफरम स्ट्राइलियूल के बारे में टीटेवंटी वर्ल्ड कप दो आजर बिस्त में कि भालती तीम किसटेम के खेलने वाले कहाँ पर खेलेगी कितने बज़े से स्टारट होगा तो चलिए बात करते है टीम इंडिया के पूरे confirm schedule के बारे में तो कुछ इस तरह से भारती टीम का schedule तो भारती टीम T20 World Cup 2020 का अपना पहला मैश खेलेगी साथ अफरीका के खिलाफ जो कि यह मैश 24 अक्तूबर को खेला जागा भारत बनाम साथ अफरीका के बीच मैश के बाद टीम इंडिया अपना दूतरा मैश खेलेगी वंतिस अक्तूबर को भारत बनाम कॉलिफायर के बीच खेला जागा यह मैश और यह मैश दोपैर एक बस कर 30 मिनट से स्टार्ट होगा जबकि टीम इंडिया अपना तीसरा मैश खेलेगी टीटवन्टी विसुकब 2020 म होगा जबकि टीम इंडिया अपना पांचवा मैश खेलेगी टीटवन्टी विसुकब 2020 में अफगांजिस्तान के खिलाफ जूकि बाद बनाम अफगांजिस्तान के बीच यह मैश आठ नूवंबर 2020 को खेला जागा और यह मैश भी दोपैर एक बस कर 30 मिनट से स्टार्ट हो जागा जुकि पहला समीफानल मैश खिला जागा बारा नौंबर को जबकि उसके बार ऐसकाप 2020 मेश का पंद्रह नौंबर है के बारे की thumbenda की स्टार्ट है तो एस टीम इंडिया इस टाइम पर तो T20 विशुकप 2020 के लिए पूरी तरह से तयारियों में लगी वी है और कहीं ने कहीं टीम इंडिया का स्कॉइड भी लगबग तैय हो चुका है तो चलिए बात करते हैं टीम इंडिया के 15 खिलाड़ों के संभाई होते हैं तो नमबर एक पर भारते कप्तान विराट कोली नमबर दो रोहित स्रमा वाइस केप्टन नमबर तीन सीखर दवन नमबर चार्स रैस आयर नमबर पांस मनीश पांडे तो T20 विशुकप 2020 के लिए टीम इंडिया के तरब से ये पांस बल्ले बाज सामिन होने वाले हैं अगर हम बात कि रहे नमबर आठ पर हार्दिक पांडिया नमबर नो पर रविंद्र जटेजा जो कि आल्स राउंडर के तोरह पर भी दो आल्स राउंडर को टीम में सामिल किया जाएगा अगर हम बात करें इसके अलावा बॉलर्स के बारे में तो नमबर दस पर होगे कुलदी प्यादो चाना मैंन स्पिनर नमबर ग्यारा पर युएंदर चहल नमबर बारा पर मुहम्मद समी नमबर तेरा पर जस्पीत पुम्रा नमबर चोड़ा पर नोदी प्रसेनी या फिर दीपक चहर जबकि नमबर पंदरा पर साथ दूल और या फिर बुमने तुरुकमार में से किसी एक को सामिल क्या जागा यहाँ पर डीपेंड करेगा बुमने तुरुकमार का फिटनेज की वो फिट हो पाते हैं या फिर नहीं तो गाइस भार के टीम T20 विसुकप 2020 के लिए टोटल 6 गेड़ बाउजों के साथ उतने वाली है जो कि यह टीम इंडिया के 15 खिलाड़ों के संभावेती टीम स्क्वाड है प्रोबेबल टीम स्क्वाड अभी तक 100% और अफिसल एनॉंस नहीं कि आप बेश रिचाइन ने लेकिन लगबग लगबग तय हो चुका कि यही टीम स्क्वाड उन्हें वाला है